नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल करंट अफेस बायरभी पर आज के इस वीडियो में मैं आपको महत्तपुन शिक्षर समेलन 2022 के पढ़ाने वाला हूँ ये काफी जादा important topic है अगर आप किसी भी exam की त्यारी कर रहे हो और friends इस वीडियो में मैंने सभी question selected और important लिये है जो आपके upcoming सभी exam के लिए काफी जादा important रहने वाले हैं तो अगर आप किसी भी exam की तैरी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफी जादा useful रहने वाली है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हमारे first question से हमारा पहला question है शंगाई सहीयोग संगठन के रक्षा मंतरियों की बैठक कहां आयोजित हुई है सही answer है option C ताशकन उस्बेकिस्तान में तो ताशकन जो की उस्बेकिस्तान की राजदानी है वहाँ पर शंगाई सहयोग संगठन के रक्षा मंतरियों की बैठक आयोजित हुई है यह आपको याद रखना है और इस बैठक का उदेशे जान लेते हैं इस बैठक का उदेशे आंतकवाद उग्रवाद और अलगावाद के खिलाफ लड़ाई में शंगाई सहयोग संगठन के सदसे देशों के बीच समनवय तथा बादचीत की सुविधा प्रदान करना है और भारत की तरफ से अध्यक्ष इससे पहले इसे शंगाई 5 ग्रूप के नाम से जाना जाता था जिसे फाउंड किये गया था 26th of April 1996 को और मुख्याले इसका फ्रेंट्स बीजिंग चीन में हैं सेक्रेटरी जनरल हैं SCO के व्लादिमीर नौरोव महा सचिव हैं जांग मिंग ये information आपको याद रखने हैं SCO क किया जाएगा सई आंसर है option A Halifax Canada तो Halifax Canada में फ्रेंट्स पैसेटवा राष्ट मंडल संसेदी समयलन 2022 आयो जित किया जाएगा ये आपको याद रखने हैं important point से जान लगते हैं भारती सांसुदों के दल का नेत्र तो लोग सभा अधेक्ष ओम बिरला करेंगे ये आपको य याद रखना है next question भारती रक्षा उदियोग के विस्तार के क्षमताओं का पता लगाने के लिए रक्षा प्रदर्शनी 2022 का आयोजन कहां किया जाएगा सई आंसर है option A गांधी नगर गुजरात में तो गांधी नगर गुजरात में फ्रेंट्स रक्षा प्रदर्शनी 2022 आयो बनाने और 2024 तक 5 बिलियन अमेरिकी डॉलर के रक्षा निर्यात का लक्षे पाने के लिए महौल का निर्मान करना है और इस प्रदर्शनी का ये बार्वा संसकरन है ये आपको याद रखना है और थीम है इसका path to pride ये आपको याद रखना है next question आंतकवाद के खिलाब वर्ष 2022 में संयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशत के 15 देशों के राजनेकों की विशेश बैठक अध्यक्षता कौन सा देश करेगा सई answer है option c भारत देश तो ये आपको याद रखना है important points से समझ लेते हैं इस बैठक का आयोजन नई और उभरती प्रदियोगिकियों के योग से उत्पन खत्रे से नपटने के लिए किया जाएगा ये आपको याद रखने है अब मैं आपको UNSC यानि के United Nations Security Council जिसे की हिंदी में संयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशत क्याते हैं इसके बारे में information देता हूँ इसकी स्थापना फ्रेंट्स 1945 में हुई है मुख्या चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और अमेरिका शामिल हैं ये आपको याद रखना है अगला प्रश्ट नकसलवाद की समस्या को जड़ से खतम करने के लिए भपाल में आयोजित केंद्रिय क्षेत्रिय परिशद की 23 बैठक की अध्यक्षता किस ने की है सही आंसर है option D अमि परिशद वैधानिक निकाय है ये संसत के एक अधिनियम यानि राज्य पुनर गठन अधिनियम 1956 द्वरा स्थापित की गई है ये आपको याद रखना है इस अधिनियम ने भारत को 5 क्षेत्रों उत्री, मध्य, पूर्वी, पश्चमी और दक्षनी में विवाजित किया की आंसर हैं ऑप्शन है बेंगलूरू करनाटक में तो भारत स्वच वायू शिकर समेलन 2022 का चोथा संसकरन बेंगलूरू करनाटक में आयोजित हुआ है ये आपको याद रखने है और फ्रेंड्स इसका आयोजन सेंटर फॉर एर पॉलूशन स्टडी और सेंटर फॉर को उन पर चर्चा की जाएगी और इसकी थीम है फ्रेंड्स दा राइट टो लाइफ सेटिजन एड़ दे सेंटर फ साइंस ये आपको याद रखना है अगला प्रशन है महिला पुलिस का दस्वा राश्री समेलन 2022 कहां आयोजित हुआ है सई आंसर है ऑप्शन है शिमला हिमा हिमाचल प्रदेश में तो शिमला हिमाचल प्रदेश में दस्वा राश्री समेलन 2022 महिला पुलिस का आयोजित हुआ है ये आपको याद रखना है इंपोर्टन पॉइंट से जान लेते हैं ग्रहम अंतराले तथा पुलिस अनुसंधान और विकास दियोरों ने हिमाचल प्र में और mcqs form में आपके लिए प्रवाइड करुआ है और इस बुक के लास्ट में हमने 15 टेस्ट के सेच्च भी रखे हैं जिससे कि आपके करन्ट फेस के काफी अच्छे तरीके से त्यारी हो जाएगी और यकीन वानी ये बुक आपको हर एक एक्जाम में काफी मदद करने वाली है और इस बुक को आप Amazon और Flipkart से भी बाई कर सकते हैं जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के description box में provide करवा दूँगा और friends जब भी आप इस बुक को बाई करें इस पर हमारे चैनल के Treadmark को देखकर ही बाई करें नेक्स्ट कोशन देखते हैं आंतगवाद से लड़ने के लिए नई देली में आयोजित राश्ट्रिय सुरक्षा रन निती समेलन 2022 की अध्यक्षता किसने की है सई answer है option c अमिश शा ने जो कि केंदरी ई ग्रह मंतरी हैं भारत के तो अमिश सुरक्षा रन निती समेलन 2022 की अध्यक्षता की है important point से जान लेते हैं राश्ट्रिय सुरक्षा रन नीती समेलन राश्ट्रिय सुरक्षा चुनोतियों का समाधान करने के लिए शीर्ष नेत्रित्व को एक साथ लाता है इस समेलन में पुलिस अधिकारी टेक्स कोन 2022 का दस्वा संसकरन कहां आयोजित हुआ है सई आंसर है option D नई देली में तो नई देली में एशियन वस्त्र समेलन टेक्स कोन 2022 का दस्वा संसकरन आयोजित हुआ है यह आपको याद रखने है important information लेते हैं यह एक वार्षिक कारिक्रम है जिसका आयोजिन भारती कपड़ा अदियोग परी संग CITI द्वारा 2005 से किया जा रहा है और इसका theme है friends reimagining the textile and April industry for the next decade next question एशिया और ओशनिया क्षेत्र के लिए अंतर राष्ट्री दूर संचार संग ITU क्षेत्री मानिकी करन फोरम 2022 का आयोजन कहां हुआ है सई answer है option C नई देली भारत में तो यह आपको याद रखना है कि नई देली भारत में अंतर राष्ट्री दूर संचार संग क्षेत्री मानिकी करन फोरम 2022 का आयोजन हुआ है संचार मंत्राले दूर संचार नियामक और निती गत पहलू पर आयोजित इस बैठक की मेजबानी की है इस फोरम में 20 देशों के 200 से अधिक प्रती निधियों ने भाग लिया है यह आपको याद रखना है और इसका थीम है और इसका तीम है फ्रेंट्स Regulatory and Policy Aspects of Telecommunication यह आपको याद रखना है Next Question नई देली में आयोजित निती अयोग की Governing Council की सात्मी बैठक की अधिक्षता किसने की है Important Question है सई answer है Option है नरेंदर मोदी ने जोकी भारत के प्रधान मंतरी है तो नरेंदर मोदी ने निती अयोग की Governing Council की सात्मी बैठक की अधिक्षता की है यह आपको याद रखने Important Points से समझ लेते है निती अयोग की Governing Council की इस बैठक के एजन्डे में फसलों के विविधी करण तिलहन दालों और कृषी समुदाओं के मामले में आतम नर्बरता हासिल करना है और केंदर तथाराज्यों और केंदर शासित प्रदेशों के बीच सायोग को बढ़ावाद देना है तो फ्रेंट्स इस कोशन में निती अयोग के बारे में बात हुई अब मैं आपको निती अयोग के बारे में Information देता हूँ इसका फलफॉर्म है National Institution for Transforming India कई सारे एक्जाम में पुछी गई है राश्ट्री भारत परिवर्तन संस्थान हिंदी में कहा जाता है निती को स्थापना होई है इसकी 1 जनवरी 2015 को मुख्याल ले इसका नई देली में है अध्यक्ष है इसके नरेंदर मोधी उपध्यक्ष है इसके सुमन के बेरी CEO है नीती आयोग के परमेश्वरन एयर ये आपको याद रखने है और ये है नीती आयोग का लोगो नेक्स्ट कोशन भारत और दक्षिन पूर्वी एशियाई राश्ट्रों के संगठन यानि कि आशियाई मंत्री स्तरिये बैठक 2022 कहां आयोजित हुई है सई आंसर है आप्षने कमबोडिया में तो फ्रेंट्स कमबोडिया में आशियाई मंत्री स्तरिये बैठक 2022 आयोजित हुई है ये आपको याद रखने है इस बैठक में हिंद प्रशांद महासागर आंतकवाद के खत्रों से मुकाबला और युक्रेन एवं मायामा के खटना क्रम जैसे मुद्दों पर चर्चा की गई है भारत की तरफ से अध्यक्षता की है एस जैशंकर साब ने जो की केंदरी विदेश मंतरी है भारत के अब मैं आपको आशियन यानी की Association of Southeast Asian Nations के बारे में information देता हूँ हिंदी में से आशियन दक्षिन पूर्व एशियाय राश्ट्रों का संगठन कहते हैं इसकी स्थापना 8 अगस्त 1967 को ही है मुख्याले इसका जकारता इंडोनेशिया में है अधियक्ष हैं इसके ली सिन लुंग ये आपको याद रखने हैं महा सचिव हैं आशियन के लिम जौक होई सदस्य देश हैं आशियन के 10 जिसमें की ब्रूनेई, कमबोडिया, इंडोनेशिया, लाओस, मलेशिया, मैनमार, फिलिपीन्स, सिंगपूर, थाइलेंड, वैतनम, देश शामिल हैं ये आपको याद रखने और मोटो है आशियन का एक दृष्टी, एक पहचान, एक समुदाए अगला प्रश्ट अखिल भारतिय जिला विधिक सेवा प्राधी करणों की पहली बैठक कहां आयोजित हुई है सई आंसर है आप्शन ए विज्ञान भवन नई देली में तो ये आपको याद रखने है ये बैठक राश्री कानोनी सेवा प्राधी करण एन एल एस ए द्वारा आयोजित की गई है ये आपको याद रखने है और अध्यक्षता की है इसकी नरेंद्र मोदी ने जो की भारत के प्रधान मंत्री है नेक्स्ट कोशन इस तरह का पहला राश्री समेलन है जिसमें भारत के ग्रह मंत्री के साथ भिविन राज्यों के मुख्य मंत्री और मादग पदार्थों पर लगाम लगाने वाली एजनसी एक मंच पर होगी इस समेलन में देली, चन्ने, गुहाटी और कॉलकत्ता में स्वापक नियंतरन ब्यूरो की टीम ग्रह मंत्री के सामने 30,000 किलो ग्राम से अधिक मादग पदार्थों को नस्ट किया गया है यह आपको याद रखना है नेक्स्ट कोशन नई देली में आयोजित, राश्ट्रिय परिवार, नियोजन शिकर समेलन 2022 की अधिक्षता किस ने गी है सई आंसर है आप्शने भारती प्रवीन पवारने, जो की केंदरी स्वास्ते राज्य मंत्री है तो यह आपको याद रखना है नेक्स्ट कोशन भारती नो सेना द्वारा, नो सेना नवाचार और स्वादेशी करन संगठन की पहली स्वावलंबन 2022 नामक संगोश्टी कहां आयोजित हुई है सई आंसर है आप्शन डी नई देली में तो यह आपको याद रखने प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने मुख्य अतिति के रूप में इस संगोश्टी में हिस्सा लिया है यह आपको याद रखने है इस संगोश्टी का प्रात्मिक उदेश्य भारती नो सेना के तहत नवाचार को बढ़ावा देना और अकादमिक एवं उद्योग जगत दोनों की भागिदारी के माध्यम से तकनीकी अंतर को कम करना है यह आपको याद रखने है साइबर सुरक्षा सायोग पर विशेशगे समूँ बैठक 2022 कहां आयोजित हुई है सई आंसर है आप्शन सी नई देली भारत में तो नई देली भारत में फ्रेंट्स विशेशगे समूँ बैठक 2022 आयोजित हुई है यह आपको याद रखना है भारत सरकार के राष्टिय सुरक्षा परिशद सची वाले द्वारा नई देली में साइबर सुरक्षा सायोग पर विशेशगे समूँ की बैठक आयोजित की गई है बैठक की अधिक्षता की है लेटिनेंट जर्नल राजेश पंत ने जो की भारती साइबर सुरक्षा के राष्टिय समनवेख है यह आपको याद रखना है अगला प्रशन है भूमी गत जलसतर को उपर उठाने के लिए भूमी संसादन विभाग ने राष्ट्री वाटरशेट समेलन 2022 का आयोजन कहां किया है important question है सई answer है option D नई देली में तो नई देली में friends राष्ट्री वाटरशेट समेलन 2022 का आयोजन हुआ है next question क्रिशी क्षेत्र को आगे बढ़ाने के लिए क्रिशी और बागवानी मंतरियों का राष्ट्री समेलन 2022 कहां आयोजित हुआ है सई answer है option है बेंगलूरू करनाटक में तो बेंगलूरू करनाटक में क्रिशी और बागवानी मंतरियों का राष्ट्री समेलन 2022 आयोजन हुआ है यह आपको याद रखने इस समयलन का आयोजन केंद्रिये कृशी मंतराले द्वारा किया गए है जिसमें भारती कृशी अनुसंधान परिशे द्वाराविक्सित नई तक्णीक पर विशेशक के जानकारी प्रदान की जाएगी क्रिशी मंत्री हैं भारत के नरेंदर सिंग तोमर ये भी आपको याद रखना है रक्षा मंत्री राजना सिंग ने भारत की पहली Artificial Intelligence in Defense संगोष्टी और प्रदर्शनी का शुभारम कहां किया है सई आंसर है Option D नई देली में तो ये आपको याद रखना है इस प्रदर्शनी में रक्षा मंत्री राजना सिंग ने आतम निर्भर भारत को बढ़ावा देने के लिए 75 AI संचालित रक्षा उत्पादों का भी शुभारम किया है ये आपको याद रखना है ये प्रदर्शनी उत्पाद, सवचालन, मानव रहित रोबोटिक सिस्टम, साइबर सुरक्षा और सूचना निगरानी प्रणाली जैसे क्षेत्रों से समंदित है अगला प्रश्ट प्राक्रितिक खेती को बढ़ावा देने के लिए प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने प्राक्रितिक खेती समेलन 2022 का शुभारम कहा किया है सई आंसर है आप्शन भी सूरत गुजरात में तो सूरत गुजरात में प्रधान मंतरी निरेंदर मोदी ने प्राकृतिक खेती समेलन 2022 का शुभरम्त किया है इस समेलन में हजारों किसान तथा अन्य हित धारक भी शामिल हुए हैं जिन्होंने सूरत में प्राकृतिक खेती को अपनाने में काम्यभी हासिल की है अगला प्रश्ट, जैपुर में आयोजित उत्तरक शेत्रिय परिशत की तीसमी बैठक की अध्यक्षता किसने की है सई आंसर है, आप्शन भी, अमिच शाने जोकी भारत के ग्रेह मंत्री है इस बैठक में राज्यों की आंतरिक सुरक्षा, बॉर्डर सेक्योरिटी, साइबर अपराद, सीमा पार से नशा खोरी, सहित कई विश्यों पर बैठक में चर्चा की गई है, यह आपको याद रखना है अगला प्रश्ट, नई शिक्षा निती का रोड मैप तियार करने के लिए प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने अखिल भारती शिक्षा समागम 2022 का उधगाटन कहां किया है, सही आंसर है आप्शने, बारा नसी उत्तर प्रदेश में तो यह आपको याद रखना है, important points से समझ लेते हैं, इस समयलन का उधेश है, नई शिक्षा निती के तहट, निती निर्माताओं के साथ विचार विमर्ष करके बच्चों की प्रतिभा और च्वाइस के हिसाब से उन्हें कुशल बनाना है next question, केंदरी विदेश मंत्री S. जैशंकर कहां पर आयोजित G20 देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक में हिस्सा लेंगे, सई answer है, option B, Bali, Indonesia तो Bali, Indonesia में G20 देशों के विदेश मंत्री की बैठक होने वाली है, जिसमें S. जैशंकर साब भारत की तरफ से हिस्सा लेंगे, यह आपको याद रखना है important points से समझ लेते हैं G20 विदेश मंत्रियों की इस बैठक में भाग लेने वाले विदेश मंत्री बहु पक्षवाद को मजबूत करने और खाद्य और उर्जा सुरक्षा सहीत वर्तमान वैश्विक चुनोतियों जैसे समकालीन प्रसांगिक्ता के मुद्दों पर विचार विमर्ष करेंगे अब मैं आपको group of 20 यानि की G20 के बारे में information देता हूँ G20 फ्रेंट्स 19 देश और European संग का समू है यह आपको याद रखने है इसकी स्थापना 26 सतंबर 1999 में हुई है भारत G20 का हिस्सा है most important point G20 का पहला समेलन कहां हुआ था अमेरिका में सन 2008 में यह आपको याद रखना है 16 जीट्वेंटी समेलन 2021 कहां हुआ था तो यह इटली में हुआ था यह आपको याद रखना है 17 जीट्वेंटी समेलन 2022 का इंडोनेशिया बाली में होने वाला है अठारवे G20 समेलन 2023 की मेजबानी भारत के जम्मों और कश्मीर में होने वाली है यह आपको याद रखना है नई देली में आयोजित भारत के पहले पशु स्वास्ते शिकर समेलन 2022 का उधगाटन किस ने किया है सई आंसर है आप्शने पुरुशोतम रुपाला जो की केंद्रिय मत्से पालन और डेरी मंत्री है इन्होंने पहले पशु स्वास्ते शिकर समेलन 2022 का उधगाटन किया है इस समेलन का उधेश भारत की खादे और पोशन सुरक्षा ग्रामिन आय एवं समगर आर्थिक विकास के प्राप्ती के लिए पशु स्वास्ते के महत्तव को समझना है या आपको याद रखना है नेक्स्ट कोशन नाटो शिकर समेलन 2022 का आयोजन कहा हुआ है सई आंसर है option B Madrid Spain में नाटो शिकर समेलन 2022 का आयोजन हुआ है या आपको याद रखने है जैपैन इतिहाज में पहली बार इस शिकर समेलन में हिस्सा लिया है या आपको याद रखने है शिकर समेलन के अध्यक्षता जैन्स टॉल्टेंबग ने की है जो कि नाटो के महासचिव है या आपको याद रखने है और संसकरन है इस समेलन का 32 ये भी आपको याद रखने है नाटो समेलन 2021 ब्रुजल्स बेल्जिय में हुआ था ये आपको याद रखने है नाटो समेलन 2023 वाला लिथुआनिया वीनियस में होने वाला है ये आपको याद रखने है अब मैं आपको NATO यानि के North Atlantic Treaty Organization के बारे में information देता हूँ हिंदी में से उत्री Atlantic संधी संगधन कहते हैं इसकी स्थापना 4 April 1949 को हुई है मुख्यालियस का Brussels में है Next question पहले I2-U2 शिकर समेलन 2022 में भारत की तरफ से किसने अध्यक्षता की है सई answer है option D नरेंद्र मोदी ने जो की भारत के प्रधान मंत्री है तो नरेंद्र मोदी ने पहले I2-U2 शिकर समेलन 2022 में भारत की तरफ से अध्यक्षता की है ये आपको याद रखने है इस समेलन में अमेरिका के राश्रपती जो बाईड़न इस्राइल के प्रधान मंत्री येर लेपेड और संयुक्त अरब अमिरात के राष्ट्रपती मुहम्मद बिन जायद अलनाहयन ने भी भाग लिया है जिसमें चारों देशों के नेताओं ने जल, उर्जा, परिवहन, अंतरिक्ष, स्वास्ते और खादे सुरक्षा जैसे चेक शित्रों पर चर्चा की है अब मैं आपको फ्रेंड्स I2U2 ग्रूप के बारे में बताता हूँ इसका एक्रोनियम है इंडिया, इस्रिल, यूए, यूएस ये चार देश, भारत, इस्रिल, संयुक्त, अरब, अमिरात और अमेरिका द्वारा गठित एक नया समूँ है ये आपको याद रखना है इस समूँ का ओदेश समुद्री सुरक्षा, बुनियादी धांचे, डिजिटल बुनियादी धांचे और परिवहन से संबंदित इस बैठक में मौझूदा GST दरों में संभावित बदलाव पर विचार किया जाएगा अध्यक्षता की है इस बैठक की निर्मला सीतरमने, जो की केंदरी वित मंतरी है अगला प्रश्ट समुद्री प्रदूशन से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट महासागर समेलन 2022 का आयोजन कहां किया गया है सही आंसर है, ऑप्शन है, लिस्बन पुर्तगाल में तो यह आपको याद रखना है भारत की तरफ से अध्यक्षता की है, इसमें जतेंदर सिंग ने, जो की केंदरी मंतरी है और संसकरन है, इस समेलन का दूसरा यह आपको याद रखना है नेक्स्ट कोशन अर्तालिसवें G7 शिकर समेलन 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा इस समेलन का देश करोना वाइरस महामारी से मुकाबला करने में मदद के लिए विश्वें अगरणी लोक तंतरों को एक जुट करना और अधिक समरिद भविशे का निर्मान करना है और भारत के तरफ से यह धेक्षता की है नरेंद्र मोदी ने जो की भारत के प्रधान मंत्री है अब मैं आपको ग्रूप आफ 7 यानि की G7 के बारे में information देता हूँ G7 को पहले G6 के रूप में जाना जाता था सन 1976 में Canada शामिल हुआ जिसके बाद इसे G7 के रूप में जाना जाता है G7 के सदसे देशे France, Germany, Italy, United Kingdom, Japan, America और Canada ये आपको याद रखना है नेक्स्ट कोशन है शंगाई सहयोग संगठन शेत्री आंतकवादी संरचना बैठक 2022, S.U.Rats 2022 की मेजबानी किस देश ने की है सही answer है, option B, भारत देश ने तो भारत देश ने S.U.Rats 2022 की मेजबानी की है, ये आपको याद रखना है और ये बैठक फ्रेंट्स नई देली भारत में हुई है, ये आपको याद रखना है अगला कोशन, चोदमें ब्रिक्स शिकर समेलन 2022 की मेजबानी कौन से देश ने की है सही answer है, option D, चीन देश ने तो फ्रेंट्स चीन ने चोदमें ब्रिक्स शिकर समेलन 2022 की मेजबानी की है, ये आपको याद रखने है और भारत की तरफ से अध्यक्षता की है, इसमें नरेंदर मोदी ने, जो भारत के प्रधान मंत्री है और थीम है इसका, foster high quality BRICS partnership, usher in a new era for global development अब मैं आपको BRICS के बारे में information देता हूं, friends BRICS 5 देशों का समू है, और पहले इसे BRICS के नाम से जाना जाता था लेकिन 2010 में दक्षिन अफरीका के शामिल होने पर, BRICS जो है, वो BRICS में बदल गया, ये आपको याद रखना है और इस किस्त अपना 2006 में हुई है, मुख्याले इसका चीन का शेंगाई में है BRICS के सदस्य देशने फ्रेंट्स, ब्राजिल, रूस, भारत, चीन और दक्षिन, अफरीका, ये आपको याद रखना है और BRICS का पहला समेलन फ्रेंट्स, जून 2009 में रूस के जेकातिरिन बग में हुआ था, ये आपको याद रखना है वर्ष 2022 में आयोजित, दक्षिन, पूर्व, एशिया, राश्ट्र, संग, आशियान के विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी किस देश ने की है सही आंसर है, option B, भारत देश ने, तो ये आपको याद रखना है और भारत की तरफ से अधिक्षता की है, इसमें, S. जैशंकर सावने, जो कि केंद्री विदेश मंत्री है और आयोजिन, स्थल है, फ्रेंट्स, इस बैठक का नई देली, भारत में, और संसकरन है, इस बैठक का 24 में, ये आपको याद रखना है नेक्स्ट कोशन है, भारत और यूरोपी संग के बीच पहला सुरक्षा परमश शिखर समेलन 2022 कहां आयोजित हुआ है तो ये आपको याद रखना है इस समेलन में दोनों पक्षों ने समुद्री सुरक्षा सहयोग बढ़ाने और रक्षा उपकरनों के सह विकास और सह उत्पादन की संभावना पर चच्चा की है भारत की तरफ से अधिक्षता की है सौमनाद घोश ने जो कि रक्षा मंत्राले के संयुक्त सचिव और संदीब चक्रवर्थी जो कि विदेश मंत्राले के संयुक्त सचिव है इन दोनों ने अधिक्षता की है भारत के लिए और EU का फुल फॉर्परमें फ्रेंट्स European Union ये आपको याद रखने है और इसका गठन फ्रेंट्स 1993 में हुआ है मुख्यालेस का बेल्जियम के ब्रूजल्स में है विश्व वैपार संगठन WTO के बार में मंत्री स्थरी समेलन 2022 का आयोजन कहा हुआ है सई आंसर है ऑप्शन डी जैनेवा स्विजलेंड में तो ये आपको याद रखना है इस मंत्री स्थरी समेलन में COVID-19 के टीके खादे सुरक्षा और मत्से पालन और अनियंतरित फिशिंग पर सबसिडी से सम्मंदित महत्तपूर मुद्दों पर चर्चा की गई है ये आपको याद रखना है भारत की तरफ से अधेक्षता की है प्यूष गॉयल साब ने जो कि केंदरी वानेज्जे और उद्योग मंत्री है अब मैं आपको WTO यानि की World Trade Organization के बारे में information देता हूँ हिंदी में से विश्व वेपार संगिठन कहते है इसकी स्थापना 1 जनवर 1995 में हुई है अब मैं आपको फ्रेंड्स ILC के बारे में information देता हूँ इसका फलफोर में International Labour Conference अंतराश्री श्रम समेलन जिसे अंतराश्री श्रम संसत के रूप में भी जाना जाता है इसे प्रतिवश अंतराश्री श्रम संगठन यानि की ILO द्वारा आयोजित किया जाता है भारत की तरफ से इसमें अध्यक्षता किया है भुपेंदर रियादम ने जो की केंदरी श्रम और रोजकार मंत्री है सूचना समाज के विश्वी शिकर समेलन 2022 का आयोजन कहां हुआ है सई आंसर है ऑप्शन डी जेनेवा स्विजलेंड में तो जेनेवा स्विजलेंड में सूचना समाज के विश्वी शिकर समेलन 2022 का आयोजन हुआ है ये आपको याद रखने और भारत की तरफ से इसमें अध्यक्षता की है देवु सिंग चोहान ने जो की संचार राज्य मंत्री है ये आपको याद रखने है इस समेलन में नागालेंड की राज्य सभा के लिए संसत सदस्य के रूप में चुनी गए पहली महिला एस फांगोन कौनियाक ने भारत की तरफ से अध्यक्षता की है ये आपको याद रखने है अगला प्रश्ट उपन नेटवर्क फॉर डिजिटल कॉमर्स 2022 नामक सहकारी परिशद बैठक की अध्यक्षता किसने की है सई आंसर है आप्शन ए प्यूश गोईलने जो की केंदरी वानिजिक और उद्योग मंत्री है इस बैठका उदेशे डिजिटल या इलेक्ट्रोनिक नेटवर्क पर वस्तूओं एवं सेवाओं के आदान प्रदान के लिए खुले नेटवर्क को बढ़ावा देना है अकला प्रश्ट भारती वाईू सेना अपना पहला कैप स्टोन सेमिनार के साथ पहला युद्ध और एरो स्पेस रन निती कारेक्रम कहां आयोजित किया गया है सई आंसर है आप्शने नई देली में और ये सेमिनार फ्रेंट्स College of Air Warfare और Center for Air Power Studies के अधीन आयोजित किये गये है इस सेमिनार का लक्ष युद्ध और एरो स्पेस रन निती कारेक्रम के शिक्षन उदेश्यों को प्रदर्शित करना है तिबबत पर आठवा विश्व सांसत समेलन 2022 कहां आयोजित हुआ है तो वश्व सांसत समेलन 2022 आयोजित हुआ है ये आपको याद रखने इस समेलन में तिबबत में हो रहे मानवा अधिकारों के उलंगन तथा धार्मिक दमन पर चिंता व्यक्त की गई है इस समेलन का उदेशित तिबबती धर्म, संस्कृती, पहचान और प्रयावरन को संड़क्षित करने का प्रयास करना है उर्जा की कमी को दूर करने के लिए केंद्रिय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गड़करी ने उद्योगिक डिकार्बनाइजेशिन शिकर समेलन 2022 का उद्गाटन कहां किया है सई आंसर है आप्शन डी नई देली में इस समेलन में डी कार्बनाइजेशन, नितिगत, मुद्दो, स्थेरता, जलवाईयो परिवर्तन और उनके प्रबंदन से सम्मंदित भिविन शोध विश्यों पर ध्यान केंद्रित किया है ये आपको याद रखना है भारत के मुख्य सचिवों का पहला राश्री समेलन 2022 कहां आयोजित हुआ है सई आंसर है अप्शन धरम शाला हिमाचल प्रदेश में इस समेलन का उदेशे केंदर सरकार और राज्य सरकार के बीच साजेदारी को मजबूती प्रदान करना है और क्रिशी में स्थिरता, रोजगार स्रिजन, शिक्षा, जीवन सुगमता के लिए रोड मैप तियार करना है समेलन के अध्यक्षता नरेंदर मोदी ने की है जो कि भारत के प्रदान मंत्री है जपैन में आयोजित, क्वार्ड लीडर्स शिक्षर समेलन 2022 में भारत की तरफ से किसने अध्यक्षता की है सही आंसर है, आप्शन ए, नरेंदर मोदी ने, जो कि भारत के प्रदान मंत्री है इस समेलन का उदेश ये आपसी सही योग को और मजबूत करना और इंडो पैस्विक शित्र में विकास पर चर्चा करना है और इसका आयोजन फ्रेंड्स टोक्यो जपैन में हुआ है, काफी ज़ादा इंपोर्टन है, ये आपको याद रखने क्वाइड समू के विदेश मंत्री की चोथी बैटक फ्रेंड्स मेलबन ऑस्ट्रेलिया में हुए है और इसमें भारत की तरफ से अधिक्षता की है, विदेश मंत्री S. जैशंकर साब ने ये आपको याद रखना है हम आपको क्वाइड के बारे में इंफोर्मिशन देता हूँ तो ये आपको याद रखना है भारत की तरफ से अधिक्षता की है भुपेंदर यादव ने जो की प्रेवरन वन और जलवाईयो परिवर्तन मंत्री है भारत के और इसका तीम है फ्रेंड्स उच गुनवत्ता वाले ब्रिक्स साज़दारी को बढ़ावा देना और इसमें भारत की तरफ से अधिक्षता की है अजीड दोवाल साब ने जो की भारत के राश्टी सुरक्षा सलाकार है यह आपको याद रखना है फ्रेंड्स हमारी अर्धवार्ष की करंट फेस की बुक लौँच हो चुकिए जिसमें हमने जनुरी से जून तक के सभी करंट फेस को टॉपिक वाईज MCQS फोर्म में और वन लाइनर फोर्म में आपके लिए प्रोवाइड कर रहा है और इस बुक के लास्ट में हमने 15 टेस्ट के सर्च भी रखें जिससे की आपकी करंट फेस की काफी अच्छे तरीकी से त्यारी हो जाएगी और यकीन मानी फ्रेंड्स ये बुक आपको हर एक एक्जाम में काफी मदद करने वाली है और इस बुक को आप Amazon और Flipkart से भी बाई कर सकते हैं जिसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के description box में provide करवा दूँगा और जब भी आप इस बुक को बाई करें तो इस पर हमारे चैनल के TED माग को देखकर ही बाई करें नेक्स्ट कोशन देखते हैं वनों की कटाई के खिलाव संयुक्त राष्ट मरुस्थली करन रोक्थाम कन्वेंशन कोप 15 शिकर समेलन का आयोजन कहा शुरू हुआ है काफी ज़्यादा important कोशन है ये सही answer है option A अबिजजान आईवरी कोस्ट में ये आपको याद रखने है UNCCD का full forming friends United Nations Convention to Combat Desertification ये आपको याद रखने है इस समेलन का उदेशे भूमी संरेक्षन जैविविधता और दुनिया के लिए हानी कारक परिनामों के खिलाफ कारेबाई को बढ़ावा देना है UNCCD कॉफ 15 समेलन के theme friends भूमी जीवन विरासत बिखराफ से समरिधी की ओर है ये आपको याद रखने है UNCCD कॉफ 14 का आयोजन भारत की राज़नी नई देली में हुआ था ये भी आपको याद रखना है नेक्स्ट कॉशन ग्यार्मी भारत इटली सैने सहियोग समू बैठक 2022 का आयोजन कहां हुआ है सही आंसर है option C रोम इटली में ये आपको याद रखने है और भारत की तरफ से अधिक्षता की है ब्रिगेडियर विवेक नारंग ने जो की एकिग्रित स्टाफ के उपस सहायक प्रमुक हैं ये आपको याद रखने है नेक्स्ट कॉशन दूसरे व्याश्वी कॉवेड वर्चुल शिकर समेलन 2022 की अधिक्षता किस ने की है सही आंसर है option D अमेरिका देश ने तो ये आपको याद रखने है और संसकरन था फ्रेंट्स इसका दूसरा और आयोजन किया है अमेरिका देश ने ये आपको याद रखने है भारत की तरफ से अधिक्षता किया है नरेंदर मोदी ने जो की भारत के प्रधान मंत्री है नेक्स्ट कॉशन दूसरा भारत नॉर्डिक शिखर समेलन 2022 कहा आयोजित हुआ है काफी ज़्यादा important question है ये भी सही answer है option D Denmark में तो Denmark में friends दूसरा भारत नॉर्डिक शिखर समेलन 2022 आयोजित हुआ है ये आपको याद रखना है और friends नॉर्डिक देश कौन-कौन से है Denmark, Iceland, Finland, Sweden और Norway काफी ज़्याद important point है ये आपको याद रखना है और भारत दी तरफ से अध्यक्षता की है नरेंद्र मोदी ने ये आपको याद रखना है Next question स्वास्ते शिखर समेलन 2022 का आयोजित हुआ है सही answer है option है केवडिया गुजरात में ये आपको याद रखने है और अध्यक्षता की है friends इसकी मनसुक मंडावियने जो की केंदरी स्वास्ते मंत्री है Next question 1960 में हुई सिंधू जल संधी के तहट भारत पाकिस्तान सिंधू जल आयोग बैठक 2022 का आयोजित का हुआ हुआ है नरेंद्र मोदी ने जो की भारत के प्रधान मंत्री है Next question शैक्षनिक विवस्ता को मजबूत बनाने के लिए वर्ष 2022 में आयोजित राश्री शिक्षा मंत्रियों के समेलन की मेजबानी किस राज़े ने की है सई आप्शन बी गांधी नगर गुजरात ने तो गुजरात राजे ने इस समेलन की मेजबानी की है ये समेलन राश्री शिक्षा निती 2020 स्कूल कोशल और डिजिटल परियोजनाओं जैसे राश्री डिजिटल शिक्षा वास्तुकला और राश्री शैक्षिक प्रद्योग की मंच के कारियन वैन पर ध्यान केंदरित करेगा ये आपको याद रखना है Next question भारत और बांगलादेश के बीच सीमा समनवे समेलन 2022 कहां आयोजित हुआ है सई आंसर है ऑप्शन है सिलहट बांगलादेश में ये आपको याद रखना है Next question रक्षा मंतरी राजना सिंग ने भारतिय तटरक्षक बल के 49 में कमांडर समेलन 2022 का उधगाटन कहां किया है सई आंसर है आप्शन भी नई देली में ये आपको याद रखना है अब मैं आपको भारतिय तटरक्षक बल यानि की इंडिन कोस्ट कार्ड के बार में information देता हूँ इसकी स्थापना 18 अगस्त 1978 में हुई है भारतिय तटरक्षक बल दिवस हम एक फरवरी को मनाते हैं ये आपको याद रखना है और मुख्या ले इसका नई देली में है और अध्यक्ष हैं इसके या फिर महानिदेशक हैं इसके VS पठानी है ये आपको याद रखना है जावी खेती को बड़ावा देने के लिए तीसरा Global Organic Expo 2022 कहां शुरू हुआ है सई आंसर है आप्शन भी नई देली में trembling हैं 2020 कहां वी अधंटा किस देश ने की है सई आंसर है औप्शन भी दक्षिन कार्या देश ने तो दक्षिन कार्या देश ने पंदर में विश्ववाने की कॉंघर mythology की अधिक्षता की है ये सउयुक्त राश्ट्र के खादे और क्रिशी संगठन यानि कि फाउ के द्वारा 1926 से हर 6 साल में आयोजित की जाती है यह आपको याद रखना है और इसके theme है friends 2022 की Building a green, healthy and resilient future with forest Next question Bimstack Shikhar Samiland 2022 का आयोजित कहां किया गया है सई answer है option C Colombo, Sri Lanka में तो यह आपको याद रखना है और संस्करान है friends इसका 5 यह आपको याद रखना है और भारत की तरफ से अध्यक्षता की है इसकी नरेंद्र मोदी ने यह भी आपको याद रखना है Next question वर्ष 2022 में विश्व आर्थिक मंच W.E.F. की वार्षिक बैठक कहां आयोजित हुई है यह भी important question है सई answer है option D Davos, Switzerland में विश्व वार्षिक मंच की वार्षिक बैठक आयोजित हुई है यह आपको याद रखना है भारत की तरफ से वानिज जे और उदियोग मंतरी प्यूश गोईल ने अध्यक्षता की है समेलन का theme है friends History at a Turning Point यह आपको याद रखना है अब मैं आपको विश्व आर्थिक मंच यानि की W.E.F. के बारे में information देता हूँ इसका फल्फो में World Economic Forum इसके स्थापना जन्वरी 1971 में हुई है मुख्याले इसका कॉल्गनी स्विजलेंड में है अध्यक्ष है इसके विदेश मंतरियों की बैठक की अध्यक्षता की है भारत के तरफ से इस बैठक में भारत के विदेश मंतरी S.J.S. करने अध्यक्षता की है वश्च 2022 की Bricks शेरपाउं की पहली बैठक चीन में आयोजित हुई है यह भी आपको याद रखना है और इस बैठक की संसकरन है यह चोदमा यह आपको याद रखना है और Bricks देशों के संस्कृती मंतरियों की साथवी बैठक चीन में आयोजित हुई है यह भी आपको याद रखना है और भारत के तरफ से इसमें मेनाक्षी लेकी ने अध्यक्षता की है जो की संस्कृती और विदेश राज्यमंतरी है यह भी आपको याद रखना है पूर्वर राष्ट्रपती रामनात कोविन ने 69 अखिल भारती आयोरवेद महा समेलन 2022 का उध्गाटन कहां किया है साई आंसर है आप्शन D उज्जैन मध्यप्रदेश में भारती वायू सेना ने राष्ट्री स्तर पर रसद लॉजिस्टिक संगोष्टी लॉजी सेम वायू 2022 का आयोजन कहां किया है इंपोर्टन कोशन है यह भी साई आंसर है आप्शन C नई देली में यह आपको याद रखना है अगला प्रश्ट हमारा आखरी कोशन है प्लास्टिक प्रदूशन से निपटने के लिए पांचमी संयुक्त राष्ट प्रयवरन सभा का आयोजन कहां किया गया है सई आंसर है आप्शन B नेरोबी केनिया में तो यह आपको याद रखना है पांचमी संयुक्त राष्ट प्रयवरन सभा की अधिक्षता संयुक्त राष्टर प्रेवरन कारेक्रम द्वारा की गई है यह आपको याद रखना है भारत की तरफ से केंद्री प्रेवरन मंत्री भुपेंद्र यादव ने इस सभा में भाग दिया है यह आपको याद रखना है तो यह थे फ्रेंड्स हमारे आज के important question अब इस वीडियो के एक और मत्रपन बाट आगया है जो कि है test part जिसमें मैं आपसे उपर पढ़ाए questions में से किनी 2 questions का test लेने वाला हूँ और आपको हमारे test के questions का answer comment box में देना है question number लिखके उसके सामने सही answer तो test का पहला question है पैसरणवा राष्ट मंडल संसदी समेलन 2022 कहां आयोजित किया जाएगा ये रहे आपके 4 options second question चौदमें ब्रिक्स शिकर समेलन 2022 की मेजबानी कौन से देश ने की है ये रहे आपके 4 options तो ये था हमारा test part friends हमारी अर्दवाश की current face की book लौच हो चुकी है जिसमें हमने January से June तक के सभी current face को topic wise one liner form में और MCQs form में आपके लिए provide करुआ है और इस book के last में हमने 15 टेस्ट के सच भी रखे हैं जिससे कि आपके current face की काफी अच्छे तरीके से त्यारी हो जाएगी और यकीन मानी friends ये book आपको हर एक exam में काफी मदद करने वाली है और इस book को आप Amazon और Flipkart से भी buy कर सकते हैं जिसका link मैं आपको इस वीडियो के description box में provide करवा दूँगा और friends जब भी आप इस book को buy करें तो इस पर हमारे channel के trademark को देख कर ही buy करें तो ये था friends हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको 2022 के महत्तपुन समेलन काफी detail में पढ़ा दिये आशा करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो का content और quality पसंद आई है तो इसे like जरूर करें अपने friends के share करें और अपना feedback हमारी comment box में जरूर दें तो चलिए अब आपसे मुलकात होगी next video में तब तक के लिए thank you and wish you all the best